नहा ककड के भाई टोनी ककड इस वक्त अपनी बेन की हेल्थ को लेकर काफी परेशान नजर आ रहे हैं और उन्होंने नहा ककड और रोहन पिरी सिंग की डायवोज की हिंट भी दे दी है लेकिन अभी भी इस बात की कोई भी कनफरमेशन नहीं मिली क्या है टोनी ककड का रियेक्शन बताएंगे आपको आज की इस वीडियो में नहा ककड के डायवोज के खबरों से बॉलिवूट का बाजार गरम हुआ पड़ा है हर तरब बज इस कपल की ही चर्चा हो रही है इस कपल ने जब शादी की थी तो तब इने घूप ट्रोल किया गया था इनकी एज गेप को लेकर और अब नहा ककड की डायवोज के बाद टोनी ककड ने इस बात का खुलासा किया है के वो चाती थी के नहा रोहन प्री सिंग से शादी करे और इसकी वज़ाती उनका एज गेप इस वक्त रोहन प्री सिंग का नाम किसी और के साथ भी जोड़ा जा रहा है और सब का कहना है कि रोहन नेहा को चीट कर रहे हैं और वो किसी और को डेट कर रहे हैं और इस वक्त टोनी ककड अपनी भेन की पर्सनल लाइफ को लेकर काफी परिशान नजर आ रहे हैं और उनका कहना है कि इस वक्त उनकी फेमिली काफी मुश्किल वक्त से गुजर रही है इसलिए उन्होंने सबसे रुकेस्ट की है कि सब उनकी फेमिली के लिए प्रे करें हम आशा करते हैं कि नेहा की ये सौरी प्रोबलम्स जल से जल ठीक हो जाए और हो अपनी नॉर्मल जिन्दगी की ओर लोट सके दोस्तों आपको क्या लगता है कि नेहा ककर को रोहन प्री सिंग से अलग हो जाना चाहिए या नहीं हमें कमेंट करके जरूर बताईएगा और अगर आप नेहा ककर के फेने तो इस वीडियो को करतें लाइक और अगर आपने हमारे चेनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चेनल को करतें सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताके आने वाली वीडियो की हर नोटिफिकेशन मिले आपको सबसे पहले और मजीदेशी लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए हमारे साथ जुड़े रहीएगा